खबर है चतिसगड की जहां निलमवित IPS मुकेश गुपता ने सुप्रीम कोट में रिट याचिका लगाई है याचिका में मांग करते हुए कहा गया है कि राजे में जितने भी FIR और जांच चल रहे हैं उसे राजे के बाहर CBI या किसी अन्य सब्तंत्र एजंसी से जांच कराया जाए राजे में रेजिस्टर्ड सभी मामलों को प्रायोजित बताया गया है इन सभी मामले में सुप्रीम कोट में सम्भनित पक्षों को जवाब देने के लिए नोटिस जारी किया है मुकेश गुप्ता के वकील अमीन खान ने बातशित में बताया कि मुकेश गुप्ता के खिलाब जितने भी F.I.R. और जांच चल रही है उन सभी मामलों को लेकर सुप्रीम कोट में रिट लगाई गई है उनके द्वारा मांग की गई है कि जो भी मामले रिजिस्टर्ड है वो पूरी थरा से प्रायोजित है इन मामलों को राज्य के बाहर CBI या फिर किसी सब्तंतर अजन्सी से जांच करवाई जाए नोटिस जारी के सवाल पर कहा कि मामले से जुड़े सभी लोगों को सुप्रीम कोट की तरफ से नोटिस जारी किया गया है बता दें कि नान भोटाले में अवैड पोन टैपिंग मामला साड़ा प्लाट अमंडन को लेकर गड़बडी के आरोप में F.I.R. और मिक्की महता की मोट मामले में जान चल रही है ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बचन पर खिलिक कर बेल आइकन को दबाए